Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर लेके आया हूं जो कि आपके कमिंग एग्जाम में, याद रखिए, Current Affairs के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। टॉपिक क्या है? That is operations and missions in 2024। याद रखिएगा, मैं ऐसे ऑपरेशंस और मिशंस कवर करूंगा जो इंडिया के पर्सपेक्टिव से और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, 2024 के भी डिस्कस करूंगा और कुछ जो प्रीवियस 2023 के भी कुछ इंपॉर्टेंट मिशंस या ऑपरेशंस है उनको भी डिस्कस करूंगा। लेक्चर को एंड तक देखना, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। अभी आपने यूपीएससी का भी एग्जाम देखा होगा, है ना, आपने स्टेट सर्विसेज के एग्जाम देखे होंगे, सब में क्वेश्चंस आए हुए हैं। ओके, तो चलिए एक लेक्चर में सारे मिशंस और ऑपरेशंस वो मैं आपको एक लेक्चर में बता देता हूं। ओके, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूंगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए क्योंकि बहुत मेहनत से मैंने ये लेक्चर बनाया हुआ है आपके लिए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला ऑपरेशन है ऑपरेशन अमृत। ये ऑपरेशन अमृत है क्या, वो मैं आपको बताता हूं। इसको लॉन्च किसने किया, क्वेश्चन ये पूछा जाएगा। तो केरला ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट, मतलब केरला जो है उसने ही लॉन्च किया। तो पहली बात आपको ये पता होना चाहिए केरला ने लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। इसका एम क्या है? इसका एम है टू कर्ब, मतलब to control antibiotic over use lead to anti microbial resistance. अब आप कहेंगे ये क्या होता है? देखिए, आपको पता होगा आपकी कभी तबीयत खराब होती है तो हम लोग जाके मेडि-, मेडिसिन शॉप से, ठीक है, एंटीबायोटिक्स ले आते हैं, ठीक है, बिना डॉक्टर के, अ, प-, याद रखिए बिना डॉक्टर की एडवाइस के, या तो कोई डॉक्टर की हमारे पास प्रिस्क्रिप्शन भी नहीं रहती है और हम जाके वो दवाइयां ले लेते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जब आप वो दवाइयां ले लेते हैं तो आपकी बॉडी में जो फंगाई है, वायरस, बैक्टीरिया जो भी है, ठीक है, उनको क्या होता है, आदत पड़ जाती है कि आप कौन सी बीमा-, दवाई ले रहे हो। तो एक तरीके से एंटी माइक्रोबल रेजिस्टेंस डेवलप कर लेते हैं, मतलब वो उनको ये हो जाता है कि अब इस दवाई से उनको कोई असर नहीं हो रहा है, ठीक है, जो वायरस बैक्टीरिया होते हैं, है ना, तो आपको जो दवाई दी जाती है उससे क्या होता है, आपको वो इफेक्ट करती नहीं है, तो क्योंकि एंटी माइक्रोबल रेजिस्टेंस हो गए हैं, तो उसी को कंट्रोल करने के लिए कि कोई भी जो केमिस्ट शॉप है वगैरह, ठीक है, वो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन, प्रिस्क्रिप्शन के, याद रखिएगा, आपको एंटीबायोटिक्स ना दे। तो यहां पर मेन रोल ये रहेगा, ठीक है। और अगर मैं अमृत जो मिशन है उसका फुल फॉर्म की बात करूं तो anti microbial resistance intervention for total health, ये इसका फुल फॉर्म है। तो I hope आप समझ गए होंगे, बहुत सिंपल सा ऑपरेशन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, that is मिशन मौसम। ये क्या है मिशन मौसम? नाम से लग रहा है कि कोई मौसम से रिलेटेड होगा, बिल्कुल ऐसे ही है। पहली बार इसको लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने, ठीक है। इस मिशन के अंदर क्या है, इसके अंदर इंडिया की जो एबिलिटी है to predict and respond extreme weather, जो हमारे वेदर फोरकास्ट होता है, ठीक है, है ना, उसको बेटर करने के लिए बेटर प्रिडिक्टेबिलिटी होनी चाहिए, है ना, क्योंकि आपको पता है उसके and the impacts of climate change, उसका बेटर हम, ए, ए, वेदर पहले से ही प्रिडिक्ट कर सकें, ठीक है। तो जो क्लाइमेट चेंजेस हैं, वेदर फोरकास्ट है, उसको पहले से प्रिडिक्ट कर सकें, उसके लिए यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीजें यूज की जाएंगी जिससे कि क्या हो, आपको बेटर, अ, याद है प्रोडक्शन हो सके, है ना। तो ये मिशन मौसम जो है अभी रिसेंटली आप देखेंगे सितंबर 2024 में ही इसको कैबिनेट ने लॉन्च किया हुआ है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और आपका हम, हमको पता ही है कि हमारे वेदर फोरकास्ट कितना गलत होता है, है ना। तो अगर बेटर वेदर फोरकास्टिंग होगी तो बहुत सारी चीजें जो उसकी वजह से इंपैक्ट होता है उसको हम बचा सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, that is operation rising sun. ये ऑपरेशन राइजिंग सन क्या है? देखिए मार्च 2024 में डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, अब आप कहेंगे डीआरआई क्या होता है, मैं बता दूं ये जो डायरेक्टोरेट होता है ये जो central board of indirect taxes और कस्टम के ऑफिसर्स होते हैं, याद रखिएगा वो होते हैं इस इंटेलिजेंस की विंग में, है ना। और इसने रिसेंटली लॉन्च किया है ऑपरेशन राइजिंग सन। इसका एजेंडा क्या है? To burst a major gold smuggling syndicate, जो गोल्ड का स्मगलिंग हो रही है ना उस सिंडिकेट को तोड़ना, याद रखिएगा, उसके लिए ऑपरेशन राइजिंग सन जो है वो लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। तो अलग-अलग जगह आप देखेंगे, है ना, चेकिंग वगैरह ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि किससे रिलेटेड है, गोल्ड स्मगलिंग से रिलेटेड है, ठीक है। तो सन से आप देख सकते हैं येलो कलर का है, तो ऐसे आप गोल्ड भी याद कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट, ऑपरेशन कामधेनु, नाम से पता चल रहा है काऊ से रिलेटेड होगा बिल्कुल ही। इसको जम्मू एंड कश्मीर ने, जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस ने स्टार्ट किया ऑपरेशन कामधेनु, कामधेनु मार्च 2024 में। ओके, इसका एफर्ट क्या है? To stop smuggling of cattle, जो कैटल की स्मगलिंग होती है उसको स्टॉप करने के लिए जम्मू एंड कश्मीर ने ऑपरेशन कामधेनु स्टार्ट किया हुआ है। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं ऑपरेशन इंद्रावती, बहुत फेमस मिशन ऑपरेशन इंद्रावती। मैं आपको बता दूं, अगर आप अटलांटिक ओशन देखेंगे, आप नॉर्थ अमेरिका के नीचे आप देखेंगे क्यूबा आपको दिखेगा, वहीं पर आपको दिखेगा हैती, याद रखिएगा। तो ऑपरेशन इंद्रावती जो है, और इंद्रावती आपको पता है एक रिवर है, ठीक है, तो उसी के नाम पर ये ऑपरेशन इंद्रावती लॉन्च किया गया था, जहां पर इंडियन गवर्नमेंट का मिशन था टू इवैक्यूएट इंडियन सिटीजन्स। जो भी हैती में इंडियन सिटीजन्स रह रहे हैं, ठीक है, उनको इवैक्यूएट करके इस डोमिनिकन रिपब्लिक में ले जाया गया। ओके, तो यहां पर इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इस कंट्री का भी, जिसने हेल्प की हमको, क्योंकि यहां पर हैती में बता दूं गैंग वॉयलेंस, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ गई थी, तो हमने अपने लोगों को, याद रखिएगा, यहां से यहां पर स्विच किया। उसके लिए हमने एक मिशन लॉन्च किया था या ऑपरेशन लॉन्च किया था जिसका नाम था ऑपरेशन इंद्रावती। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या है? मिशन दिव्यास्त्र। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ट्वीट करके इस मिशन के बारे में बताया था। ये मिशन है क्या, मैं बता देता हूं। एक टेस्टिंग हुई थी, सक्सेसफुल टेस्टिंग हुई, ठीक है, जिस टेस्टिंग का नाम रखा गया था मिशन दिव्यास्त्र। देखिए इसमें था क्या, इसमें इंडिया ने सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया था किसका, indigenously developed Agni 5 missile with MIRV technology. मतलब अग्नि 5 मिसाइल में इस एमआईआरवी टेक्नोलॉजी जो इंडिजीनियसली डेवलप है वो सक्सेसफुली टेस्टेड हुई। अब आप कहेंगे ये एमआईआरवी टेक्नोलॉजी क्या है, इसका मतलब है multiple independently targetable re entry vehicle technology, ये इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं ये जो एमआईआरवी टेक्नोलॉजी है, ठीक है, इसके बारे में अगर हम डिस्कस करें कि ये टेक्नोलॉजी होती क्या है, तो मैं आपको बहुत बेसिक सा बताता हूँ। इस technology that goes into putting a multiple warhead, मतलब जब आप कोई भी मिसाइल, फॉर एग्जांपल अग्नि 5 की मिसाइल है, इसमें एमआईआरवी टेक्नोलॉजी है, तो जनरली याद रखिएगा यहाँ पर क्या होगा कि एक सिंगल वॉरहेड नहीं होगा, यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीपल वॉरहेड, बहुत सारे वॉरहेड आपको दिख रहे होंगे एक सिंगल रॉकेट में। जब आप इस मिसाइल या रॉकेट को फायर करेंगे तो अलग-अलग जगहों पर आप एक रॉकेट से अटैक कर सकते हैं, मतलब एक सिंगल मिसाइल से आप 4 से 6 वॉरहेड्स हो सकते हैं इसमें, और ये स्ट्राइक कर सकते हैं अलग-अलग टारगेट से। मतलब एक बार आपको सिर्फ मिसाइल लॉन्च करनी है और अलग-अलग जगहों पर आप टारगेट कर सकते हैं। ये है एमआईआरवी टेक्नोलॉजी और ये सक्सेसफुली अभी अग्नि 5 में लगा के इसको टेस्ट किया गया और ये सक्सेसफुल रहा, जिसका नाम रखा गया मिशन दिव्य अस्त्र। ओके, तो ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं ऑपरेशन बम्पी बकेट। ये क्या है ऑपरेशन बम्पी बकेट? बहुत सिंपल सा मैं आपको बता दूं, जो उत्तराखंड में वहां पे फॉरेस्ट फायर के बहुत सारे केसेस आ रहे थे, है ना, बहुत सारे केसेस हुए भी, तो उसको कंट्रोल करने के लिए ऑपरेशन बम्पी बकेट लॉन्च किया गया। यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स ने, ठीक है, अपने हेलीकॉप्टर्स के थ्रू, याद रखिएगा, फॉरेस्ट फायर को कंट्रोल करने के लिए नैनीताल डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में बम्पी बकेट का यूज किया। ये बम्पी बकेट में होता क्या है मैं आपको बताता हूं। देखिए आप यहाँ पर देख रहे होंगे ये हेलीकॉप्टर है और यहाँ पर उसने क्या किया, इस बकेट में पानी भरा, ठीक है, और इस पानी को ले जाके जंगलों की जहां पे आग लगी हुई है वहां पर गिरा दिया, जिससे फॉरेस्ट फायर कंट्रोल हो सके। कहने का मतलब एक हेलीकॉप्टर यूज किया जाता है, एक बम्पी बकेट होता है जिसको आप हेलीकॉप्टर बकेट भी कह सकते हैं, जो वाटर कलेक्ट करता है, भीमताल लेक से वाटर कलेक्ट किया गया क्योंकि उत्तराखंड की बात है, नियर नैनीताल, और फिर जहां पे बर्निंग फॉरेस्ट था वहां पर जाके इसको गिरा दिया गया जिससे कि फॉरेस्ट की फायर कंट्रोल हो सके। तो ये था ऑपरेशन बम्पी बकेट, जिसको याद रखिएगा जो उत्तराखंड में लॉन्च किया गया था because of forest fire. Okay, तो आई होप आप ये समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट ऑपरेशन, याद रखिएगा सर्वशक्ति, ऑपरेशन सर्वशक्ति ये किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है इंडियन आर्मी ने। कहां पर लॉन्च किया है? Anti terror drive in Jammu and Kashmir. इसको कंट्रोल करने के लिए जम्मू एंड कश्मीर में जो एंटी टेरर ड्राइव है उसको कंट्रोल करने के लिए ऑपरेशन सर्वशक्ति जो है, याद रखिए सर्वशक्ति लॉन्च किया गया है। एम क्या है? Eliminating terrorist responsible of series of ambush of Indian troops in Rajouri and Poonch regions of Jammu and Kashmir. जिस तरह आपने देखा कि हमें टेररिस्ट को एलिमिनेट करना है जम्मू एंड कश्मीर के लिए, ठीक है, तो वहां पर उन्होंने जिस तरह ऑफ कोर्स टेररिस्ट को, आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर में इस समय बहुत से ऑपरेशन चलाए जाते हैं फॉर एंटी टेरर ड्राइव, तो उसी में से ये ऑपरेशन सर्वशक्ति एक मिशन था। ओके, ऐसे ही मैं बता दूं एक ऑपरेशन सर्प विनाश 2003 में भी लॉन्च किया गया था, उसका भी एजेंडा यही था कि एंटी टेरर ड्राइव लॉन्च करना जम्मू एंड कश्मीर में। उसी की सिमिलर लाइंस में आप कह सकते हैं ऑपरेशन सर्वशक्ति लॉन्च किया गया। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है ऑपरेशन अजय, इंपॉर्टेंट है, 2023 का मिशन है। क्या देखिएगा ये ऑपरेशन जो है, यहां पर जो हमारे लोग इजराइल में फंसे थे, आपको पता होगा इजराइल और हमास के बीच में किस तरह लड़ाई स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। तो वहां पर हमारे जो लोग इसराइल में फंसे हुए थे उनको इंडिया लाने के लिए हमने ऑपरेशन अजय लॉन्च किया था। तो ऑपरेशन अजय इसराइल से हमने इंडियन सिटीजन्स को इंडिया लाया था। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन कावेरी, अगेन रिवर के नाम पर है। ये भी एक रेस्क्यू मिशन था जहां पर हमने अपने लोगों को इंडिया वापस लाए थे फ्रॉम सुदान, क्योंकि सुदान में चल रहा था सिविल वॉर। ओके, 2023 का मिशन आप ये देख सकते हैं, अफ्रीका की कंट्री है सुदान, ऊपर आप इजिप्ट देख रहे हैं, इथोपिया देख रहे हैं, यहाँ पर सिविल वॉर हो गया था। तो यहां से हम अपने लोगों को इंडिया लेके आए थे अंडर ऑपरेशन कावेरी। ओके, ऐसे एक और ऑपरेशन है ऑपरेशन करुणा। ये क्या था मैं आपको बता दूं, ऑपरेशन करुणा में क्या हुआ था कि इंडिया है, इंडिया के बगल में आपको पता होगा म्यांमार है, ठीक है। तो यहां पर आपका बे ऑफ बंगाल है, यहां पर एक साइक्लोन डेवलप हुआ था, इसका नाम था साइक्लोन मोचा। ओके, और ये नाम जो है साइक्लोन मोचा किसने दिया बताया तो यमन ने इसकी नेमिंग की थी, यमन ने इसका नाम रखा था और इसका इंपैक्ट म्यांमार में बहुत ज्यादा हुआ था। तो म्यांमार को एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देने के लिए, म्यांमार के लिए हमने ऑपरेशन करुणा जो है वो लॉन्च किया था। हमने एक ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस दी थी म्यांमार को। ये मिशन याद रखिएगा 2023 का है। ओके, नेक्स्ट ऑपरेशन दोस्त, ये भी 2023 का मिशन है, मैं आपको बता दूं। टर्की और ये आप सीरिया देख रहे होंगे, यहां पर याद रखिएगा एक बहुत मेजर अर्थक्वेक आया था। ओके, तो ये टर्की सीरिया में जो अर्थक्वेक आया था उसी क्या याद रखिए उन वहां पर जो लोग हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए, ठीक है, हमने एक ऑपरेशन दोस्त लॉन्च किया था। ठीक है, तो ऑपरेशन दोस्त किसके लिए था? For the Turkey and Syria earthquake के लिए हमने सीरिया अर्थक्वेक को असिस्ट करने के लिए, उनके रेस्क्यू मिशन के लिए हमने ऑपरेशन दोस्त लॉन्च किया था। ओके, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए टर्की की कैपिटल क्या है और सीरिया की कैपिटल क्या है, दोनों की कैपिटल आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ओके, चलिए आगे, ऑपरेशन देवी शक्ति, ये क्या है ऑपरेशन देवी शक्ति? आपको पता होगा अफगानिस्तान में किस तरह जो अफगानिस्तान की गवर्नमेंट थी उसको हटा के तालिबान ने रूल स्टार्ट कर दिया था। तो हमारे जो लोग थे तालिबान मतलब अफगानिस्तान में, उनको इंडिया वापस लाया गया था, इंडिया ने इवैक्यूएट किया था फ्रॉम काबुल। ठीक है, तो देख सकते हैं ऑपरेशन देवी शक्ति, ये ऑपरेशन था इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का, इंडियन सिटीजन्स और foreign nationals from Afghanistan. Of course यहाँ पे इंडियन सिटीजन्स को भी लाए थे हम, और ऐसे लोग जो फॉरेन नेशनल्स थे जिनको कोई उनकी गवर्नमेंट हेल्प नहीं करी थी, वो भी इंडिया की मदद से अफगानिस्तान से बाहर आ गए थे, क्योंकि वहां पर जो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान है, ठीक है, वो फॉल हो गया था और तालिबान के हाथ में आ गया था। तो वहां से हमने अपने लोगों को वापस लेके आए और इवन फॉरेन नेशनल्स को भी हम बाहर लेके आए under operation Devi Shakti. Okay, next है ऑपरेशन गंगा। देखिए ये तो बहुत पुराना मिशन है ऑपरेशन गंगा, बट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि रशिया और यूक्रेन अभी भी लड़ रहे हैं। ठीक है, ये ऑपरेशन मैं बता दूं 26 फेब 2022 का मिशन है, मतलब 2022 का मिशन है। जब ये लड़ाई स्टार्ट हुई रशिया वर्सेस यूक्रेन की, तो हम अपने इंडियन नेशनल्स और मेनली यूक्रेन में जो हमारे स्टूडेंट्स थे, ठीक है, मेनली इसमें बोलूं, उनको यूक्रेन से इंडिया वापस लाया गया था। जहां पर आप देखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया था रोमानिया का, आप देख सकते हैं जो नेबरिंग कंट्री है, पोलैंड का, ठीक है, देन आप देखेंगे हंगरी, यहां पर हंगरी है, ठीक है, स्लोवाकिया का, इन सबका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा था। इन्होंने हेल्प की थी हमारी कि हम किस तरह यूक्रेन की बॉर्डर से इंडिया अपने लोगों को ला सके, और मेनली जो थे वो स्टूडेंट्स थे। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है ऑपरेशन संकल्प। ये मिशन क्या है? ऑपरेशन संकल्प, देखिए एक ये मिशन ऑपरेशन बता दूं, ये जनरली क्या है, मैरीटाइम सिक्योरिटी मिशन है। मतलब मैरीटाइम में आप देखते हैं किस तरह अटैक होते हैं, है ना, पायरेट्स अटैक कर देते हैं, तो उसी के लिए हमारे मैरीटाइम सिक्योरिटी ऑपरेशन कंडक्ट किया गया था बाय इंडियन नेवी और इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन संकल्प। मतलब समुद्र में जैसे बहुत सारे आपको पता होगा मर्चेंट वेसल्स रहते हैं, तो मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए ड्रोन अटैक्स होते रहते हैं, थ्रेट्स होते रहते हैं उनको, है ना, बहुत सारे पायरेट्स उन पर अटैक कर देते हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये ऑपरेशन संकल्प जो है वो याद रखिए इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन नेवी ने लॉन्च किया था। जैसे मैं आपको बताऊं, जैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट रेबल का नाम बताता, हाउथी रेबल्स, ओके, आप देखें यमन से बिलोंग करते हैं और ये अटैक करते रहते हैं, पायरेट्स हैं, ये अटैक करते रहते हैं आपकी शिप्स वगैरह पे, ठीक है, तो उसके लिए हमने ऑपरेशन संकल्प हमारी इंडियन नेवी ने लॉन्च किया हुआ है, ओके, मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए। नेक्स्ट है ऑपरेशन मर्यादा। नाम देखिए, मर्यादा होनी चाहिए, ओके, ये उत्तराखंड पुलिस ने लॉन्च किया था ऑपरेशन मर्यादा। आपको पता होगा चार धाम यात्रा जो केदारनाथ, याद रखिएगा बहुत सारे लोग चार धाम यात्रा करने आते हैं उत्तराखंड में, तो उसी को देखते हुए ऑपरेशन मर्यादा जो है लॉन्च किया गया था, क्योंकि जब लोग आते हैं यहाँ पर तो उनको आपको पता है किस तरह गंदगी करते हैं, वो क्लीननेस में किस तरह गंदगी करते हैं, फिर राउडी बिहेवियर होता है उनका, ठीक है, गैंग वैंग बना के आते हैं, ठीक है, फिर देन आप देखेंगे हुक्का वगैरह पीते हैं बैठ के, ड्रग्स वगैरह लेते हैं, तो इन सबको कंट्रोल करने के लिए, मतलब उनका जो मिसकंडक्ट है, जो सब्सटेंस कंज्यूम करते हैं, मैंने बताया ड्रग्स वगैरह, उन सबको कंट्रोल करने के लिए जो याद देखिए इसमें डिसेंसी मेंटेन हो सके, प्योरिटी मेंटेन हो सके, उसके लिए उत्तराखंड पुलिस ने मर्यादा ऑपरेशन लॉन्च किया था उत्तराखंड में, ओके। नेक्स्ट है ऑपरेशन अल अस्का फ्लड अटैक। ये क्या है? देखिए आपको मैंने बताया अभी इजराइल और किस तरह हमास के बीच में लड़ाई चल रही थी। हमास में आपको बता दूं मेनली इस गाजा पट्टी पे है, ठीक है, जो गाजा पट्टी वहां पर है। तो यहां पर क्या हुआ, हमास ने और अदर पैलेस्टीनियन आर्म्ड ग्रुप्स जो हैं उन्होंने मिलके अटैक किया, जिसका नाम रखा गया, किस पर अटैक किया, इजराइल पर अटैक किया, ठीक है। अटैक कैसे किया, करीबन 5000 से ज्यादा रॉकेट्स इजराइल पर फेंके गए फ्रॉम गाजा स्ट्रिप, मतलब इस गाजा स्ट्रिप से इजराइल पर 5000 से ज्यादा रॉकेट्स भेजे गए और ये सेवेंथ अक्टूबर 2023 को हुआ था, है ना। और इस ऑपरेशन का नाम याद रखिए हमास ने रखा था ऑपरेशन अल अस्का फ्लड, ओके। आप कहेंगे सर इजराइल पे भेजा, इजराइल ने क्या किया होगा, उसने भी रिटेलिएट किया होगा, बिल्कुल उसने भी रिटेलिएट किया और उसने ऑपरेशन आयरन सॉर्ड लॉन्च कर दिया, ठीक है। यहाँ पे इजराइल ने रिटेलिएशन किया था because of this Hamas attack, तो उन्होंने भी गाजा में अटैक कर दिया, ओके। चलिए, तो इसका नाम था ऑपरेशन आयरन सॉर्ड। नेक्स्ट है ऑपरेशन सहज। ये क्या है ऑपरेशन सहज क्या है, ये आपको मैं बता देता हूं, ठीक है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशन सहज मैं बता दूं, ये कोस्टल सिक्योरिटी ड्रिल है, ओके, जो Indian coast guard by the conducted by Indian coast guard along the west coast. ये आपका ईस्ट कोस्ट है, ये आपका वेस्ट कोस्ट है। यहां पर एक ड्रिल कंडक्ट की गई थी, जो भी इंडियन सिक्योरिटी कोस्टल सिक्योरिटी में रोल प्ले करते हैं, जैसे आपको पता हो customs, marine police, ports, Indian navy, ये सब इस ड्रिल में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और इस ऑपरेशन का नाम रखा गया था ऑपरेशन सहज, ओके। तो ये भी आपको याद रखना है, ओके। आगे बढ़ते हैं। सजग आप कह सकते हैं इस ऑपरेशन सहज नहीं है, ऑपरेशन सजग है ये, ठीक है, सजग है ना, इसको सजग कहेंगे, ठीक है, सहज नहीं कहेंगे, एच नहीं है, ये सजग है। ओके, तो ये ऑपरेशन लॉन्च किया गया था, आपको याद रखना है, एक ड्रिल कंडक्ट की गई थी। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे भी लिखा हुआ सजग लिखा हुआ है, ठीक है, मैंने सहज बोल दिया था, थोड़ा इसको सही कर लीजिएगा आप। दैट इज क्या था वो, वो था आपका दैट इज, एक सेकेंड रुक जाइए, हाँ वो था आपका दैट इज सजग। ओके चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। ऑपरेशन चक्र टू, ये किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया सीबीआई ने, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। सबसे पहले मुझे बताओ अभी एट प्रेजेंट हेड कौन है, सीबीआई का हेड कौन है? अभी सीबीआई को केज पैरेट फिर से कह दिया गया, ठीक है। तो आप मुझे बताइए कि सीबीआई के अभी हेड कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। तो सीबीआई ने लॉन्च किया है ऑपरेशन चक्र टू, ये है क्या? To crack down organise cyber enabled financial crime. आपको पता होगा आजकल बहुत ज्यादा फाइनेंशियल फ्रॉड्स होते रहते हैं, है ना, है ना, इन साइबर में फाइनेंशियल फ्रॉड्स होते हैं, उसी को कंट्रोल करने के लिए सीबीआई ने ऑपरेशन चक्र टू लॉन्च किया हुआ है। ओके चलिए नेक्स्ट, ऑपरेशन त्रिनेत्र टू। अब आप कहेंगे ऑपरेशन त्रिनेत्र टू क्या है? ये joint search and cordon operation है इंडियन आर्मी का विथ पुलिस, मतलब जो पुलिस है और आर्मी मिलकर ऑपरेशन त्रिनेत्र, याद रखिएगा, है ना, ऑपरेशन त्रिनेत्र टू लॉन्च किया हुआ है, जहां पर टेररिस्ट हाइड करते हैं ना जम्मू एंड कश्मीर में, है ना, उनको ट्रैक डाउन करने के लिए ऑपरेशन त्रिनेत्र टू जो है वो लॉन्च किया आर्मी और पुलिस की मदद से, यानी कि जम्मू एंड कश्मीर में लॉन्च किया गया है। अराउंड आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट पूंछ के अराउंड आप देखेंगे ऑपरेशन त्रिनेत्र टू जो है वो लॉन्च किया गया है। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक त्रिनेत्र ऐप टू पॉइंट जीरो भी है जिसको मैंने पढ़ाया हुआ है पहले। देखिए ये क्या है, ये उत्तर प्रदेश पुलिस का त्रिनेत्र ऐप टू पॉइंट जीरो है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां पर क्राइम को प्रिवेंट और इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है। कहने मतलब पूरा डाटा रहता है, जो भी क्रिमिनल्स वगैरह रहते हैं उनका पूरा प्रॉपर डाटा इस त्रिनेत्र ऐप टू पॉइंट जीरो में रहता है, ठीक है। तो ये ऑपरेशन त्रिनेत्र टू और त्रिनेत्र ऐप टू पॉइंट जीरो, इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों अलग अलग चीजें हैं। ओके चलिए नेक्स्ट, ऑपरेशन ध्वस्त, ये क्या है? ये लॉन्च किया एनआईए ने, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने। ये है आपका जो ऑर्गेनाइज क्राइम होता है, ऑर्गेनाइज क्राइम जिसको नहीं पता बता दूं, ऐसे क्राइम्स जो इलीगल एक्टिविटीज की जाती हैं फॉर मनी, मतलब फॉर प्रॉफिट के लिए, वो लोग ऐसे काम जैसे आप बेटिंग देखते हैं, ठीक है, स्मगलिंग देखते हैं, है ना, ये सारी एक्टिविटीज आप देखते हैं, ट्रैफिकिंग देखते हैं, ये सारी चीजें जो होती है इलीगल एक्टिविटीज है, इसके बदले में आपको पैसा मिलता है, प्रॉफिट होता है आपका, ठीक है। तो ऐसे क्राइम को कहते हैं ऑर्गेनाइज क्राइम। और फिर इसका लिंक भी आजकल हम देखते हैं टेररिज्म के साथ है, है ना। तो ऑर्गेनाइज क्राइम और टेररिज्म को एंड करने के लिए याद रखिएगा ऑपरेशन ध्वस्त जो है वो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने लॉन्च किया हुआ है। ओके नेक्स्ट, ऑपरेशन सद्भावना, ये किसने लॉन्च किया है? ऑपरेशन सद्भावना इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया है to support remote communities in Jammu and Kashmir and Ladakh. ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख दोनों ही यूनियन टेरिटरीज हैं, उनको उनकी जो रिमोट कम्युनिटीज हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पता है आपके बॉर्डर में जो लोग रहते हैं, अगर वो आपके खबरी बन जाए तो आपके लिए बहुत एडवांटेज होगा। तो उनके लिए सपोर्ट, मतलब वो हमें भरोसा करें, उनकी हम पर भरोसा करें, तो जो रिमोट कम्युनिटीज हैं उनकी हेल्प करने के लिए जैसे यहाँ पे मल्टीपल वेलफेयर एक्टिविटी स्टार्ट की, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है ना, उनके लिए स्कूल्स, एजुकेशनल टूर है ना, ये सब स्टार्ट किया गया है इन एरियाज में, जिससे क्या हो कि लोगों का जो बॉर्डर एरियाज में रह रहे हैं उनका एक तरीके से कनेक्ट बेटर बना रहे इंडियंस के साथ। ओके, चलिए ऑपरेशन सद्भावना। नेक्स्ट है operation Oliva. Olive ridley ridley turtles, आपने सुना होगा बहुत फेमस टर्टल्स हैं ये। इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ओल, ओल, ओलाइव रेडली टर्टल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ये ऑपरेशन ओलिवा लॉन्च किया गया है, है ना, जो कि ओडिशा कोस्ट में ये टर्टल पाए जाते हैं। उनकी ब्रीडिंग और नेस्टिंग के लिए वो इस, यहाँ पर एक बीच है, दैट इज गहरी माता बीच, जहां पर वो ये बीच पर आते हैं नवंबर दिसंबर के टाइम पर। तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कि उस टाइम पर जब वो नेस्टिंग और ब्रीडिंग कर रहे हैं उस टाइम पर उनको कोई डिस्टर्ब ना करे, है ना, ऑपरेशन ओलाइवा जो है वो लॉन्च किया गया। उसको लॉन्च किया इंडियन कोस्ट गार्ड ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है ऑपरेशन सर्द हवा। सर्द हवा जो है ये लॉन्च किया बीएसएफ ने, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने। चलो जल्दी से बता दो, अभी at present recently director general appoint हुए बीएसएफ के, who is appointed as director general of BSF, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। देखिए इसको लॉन्च किया गया ऑपरेशन सर्द हवा को along western border of Rajasthan, मतलब जो आपका राजस्थान है उसके वेस्टर्न साइड है, मतलब इंडिया पाकिस्तान की आप कह सकते हैं बॉर्डर पे इस ऑपरेशन सर्द हवा को लॉन्च किया गया है। बीएसएफ इस सर्द हवा के साथ ऑपरेशन गर्म हवा भी लॉन्च कर रखी है उसने। सर्द हवा आप देखेंगे ठंड में और गर्म हवा आप देखेंगे गर्मियों में, ठीक है। बोथ ऑपरेशन क्या है, एक तरीके से बीएसएफ का रूटीन एक्सरसाइज है, जहां पर आपको बॉर्डर में आप देखते हैं इन्फिल्ट्रेशन होते हैं, ठीक है, उनको कंट्रोल करना है। इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर पर जो इन्फिल्ट्रेशन होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए ऑपरेशन सर्द हवा, ऑपरेशन गर्म हवा जो है वो लॉन्च किया गया हुआ है। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन बॉर्डर सॉर्ड, याद रखिएगा ऑपरेशन बॉर्डर सॉर्ड, ये आपसे पूछा जाएगा ये क्या है। ये इंडिया और यूएस का ज्वाइंट ऑपरेशन है, 2023 में लॉन्च किया गया था। इसका एम क्या है, इलीगल शिपमेंट, याद रखिए जो इलीगल शिपमेंट होता है फार्मास्यूटिकल्स का, मतलब मेडिसिन की मैं बात कर रहा हूं, मेडिकल डिवाइसेस की बात कर रहा हूं, है ना, केमिकल्स की बात कर रहा हूं, ये जो इलीगल शिपमेंट होता है इसको कंट्रोल करना है। इसके लिए इंडिया यूएस ने ज्वाइंट ऑपरेशन लॉन्च किया, operation border sword. Okay, next है national sickle cell anaemia elimination mission. देखिए ये मिशन जो है ये पीएम मोदी ने लॉन्च किया मध्य प्रदेश के शहडोल से। 2023 में उन्होंने इस मिशन को लॉन्च किया था। यहां पर एम था जो सिकल सेल एनीमिया डिसीज है, सिकल सेल डिसीज है, उसको 2047 तक एलिमिनेट करना, ठीक है। तो 2047 तक उसको हम खत्म करना चाहते हैं। और बता दूं सिकल सेल एनीमिया डिसीज में होता क्या है, एक आरबीसी जो आपके रेड ब्लड याद रखिएगा जो उसके डिसऑर्डर्स होते हैं, है ना, तो आरबीसी के जो डिसऑर्डर होते हैं जिससे आपकी हीमोग्लोबिन में इफेक्ट होता है, और आपको पता है हीमोग्लोबिन का काम क्या है, ऑक्सीजन को कैरी करना from from the through the body. तो उसकी वजह से याद रखिए एक तरीके से आरबीसी का डिसऑर्डर है उसको कंट्रोल करने के लिए, उसको एलिमिनेट करने के लिए, याद रखिए ये होता है आपका सिकल सेल एनीमिया। तो इसको हटाने के लिए गवर्नमेंट ने लॉन्च किया मिशन, और ये 2047 तक सरकार का एजेंडा है कि सिकल सेल डिसीज को हम एलिमिनेट कर देंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट आता है ऑपरेशन नार्कोस। ऑपरेशन नार्कोस क्या है? देखिए, अब मैं जो मिशन से डिस्कस करूंगा अभी चार पांच मिशन, वो आरपीएफ ने लॉन्च किया है, that is railway protection force ने। Let's start. सबसे पहले है ऑपरेशन नार्कोस, आरपीएफ ने लॉन्च किया है to curb smuggling and illegal trafficking of drugs and narcotics through trains. Trains के थ्रू जिससे ड्रग्स और नार्कोटिक्स की सब्सटेंस को ट्रांसफर किया जाता है, स्मगल किया जाता है, उसको रोकने के लिए आरपीएफ ने ऑपरेशन लॉन्च किया हुआ है। अगला है ऑपरेशन आहट, अगेन आरपीएफ का ऑपरेशन है। यहां पर to save women and children from traffickers, याद रखिएगा बच्चों और वुमेन्स को जिससे ट्रैफिकिंग की जाती है रेलवे के थ्रू, तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने उसके लिए ऑपरेशन आहट लॉन्च किया हुआ है। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते, ये भी रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने लॉन्च किया हुआ है। इसका मिशन क्या है? जो चिल्ड्रंस है, rescue children in need of care and protection across various Indian railway zones. आपको बता दूं बहुत सारे रेलवे बच्चों का किडनैपिंग वगैरह हो जाती है, ट्रैफिकिंग वगैरह होती है, उनको रेस्क्यू करना इस ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते का टारगेट है और बहुत सारे बच्चों को प्रोटेक्ट किया भी गया अंडर दिस ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते। ओके, चलिए, तो ये हो गया आपका ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते। ये सब रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स लॉन्च कर रही है रेलवे के लिए। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन अमानत। ऑपरेशन अमानत भी आरपीएफ ने ही लॉन्च किया है। जिस तरह आपके जो लगेज वगैरह रहता है कभी-कभी लॉस्ट हो जाता है पैसेंजर्स का, तो उसको सिंप्लीफाई करने के लिए किस तरह आपका लगेज लॉस्ट हो गया, किस तरह आपको जल्दी वापस मिल सके, है ना, रिक्लेम हो सके आपका लॉस्ट लगेज, उसके लिए मिशन अमानत जो है वो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने लॉन्च किया हुआ है। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन सतर्क, ये भी आरपीएफ ने लॉन्च किया, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने, है ना। इसका काम क्या है, जैसे आप देखते हैं रेलवे में illicit liquor, fake currency circulation होता है, illegal tobacco products, unaccounted gold, cash, precious item, इन सबको रेलवे के थ्रू ट्रांसफर किया जाता है। ठीक है, तो यहां पर इस ट्रांसपोर्टेशन को रोकने के लिए, इस रेलवे नेटवर्क से रोकने के लिए आरपीएफ ने ऑपरेशन सतर्क जो है वो लॉन्च किया। तो आप देख रहे हैं बहुत सारे मिशन आरपीएफ ने लॉन्च किया है, वो आपको याद रखने हैं। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूं कुछ ट्वेंटी ट्वेंटी के मिशन हैं, याद रखिए ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के जब कोविड आया था देश में, उनके कुछ मिशंस बता देता हूं। जैसे ऑपरेशन समुद्र सेतु हमने ये लॉन्च किया था इंडियन नेवी ने, हमारे इंडियन सिटीजन्स को, करीबन फोर थाउजेंड इंडियन सिटीजन्स जो कि नेबरिंग कंट्रीज में फंसे हुए थे because of this COVID nineteen की वजह से फंसे हुए थे, तो उन इंडियन सिटीजन्स को होमलैंड लाना थ्रू सी, मतलब थ्रू सी के थ्रू उनको इंडिया लाना, ये इंडियन नेवी ने ऑपरेशन समुद्र सेतु जो है वो लॉन्च किया था। कोविड की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। ऐसे ही ऑपरेशन समुद्र सेतु टू भी लॉन्च हुआ था। ये क्या था? ये इंडियन नेवी ने लॉन्च किया था ऑपरेशन समुद्र सेतु टू, जहां पर ऑक्सीजन फिल्ड कंटेनर्स, याद रखिएगा आप, आपको पता है ऑक्सीजन की किस तरह कमी हो गई थी देश में, तो ऑक्सीजन फिल्ड कंटेनर्स जो हैं, सिलेंडर्स जो हैं, वो इंडिया लाए गए थे। ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का मिशन था ऑपरेशन, ऑपरेशन समुद्र सेतु टू। ओके, और समुद्र सेतु अभी मैंने आपको बता ही दिया समुद्र सेतु क्या था, वैसे ऑपरेशन समुद्र सेतु टू था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए वंदे भारत मिशन, ये भी बहुत फेमस हुआ था वंदे भारत मिशन। ये बिगेस्ट सिविलियन इवैक्यूएशन एक्सरसाइज थी, जहां पर आप अपने इंडियन सिटीजन जितने भी वर्ल्ड में फंसे हुए थे उनको कोरोना वायरस के टाइम पर इंडिया लाया गया था और ये वंदे भारत मिशन जो है सिविल एविएशन ने लॉन्च किया था। कैसे? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने अलग अलग जगहों से लाया गया था। इसका फेज वन, फेज टू, ऐसे बहुत सारे फेज लॉन्च किए गए थे बिकॉज ऑफ द कोविड के टाइम पर हम इंडियन सिटीजन्स को इंडिया लेके आए थे, ठीक है। नेक्स्ट है मिशन सागर। ओके, ये देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी का मिशन है मिशन सागर। ये इंडिया का इनिशिएटिव है to deliver COVID nineteen related assistance to countries. मतलब हमने अपने लोगों को तो लाया था, प्लस जो आसपास की हमारी कंट्रीज थी उनकी भी मदद की थी। आप देख सकते हैं जो इंडियन ओशन के लिटोरल स्टेट्स हैं, ठीक है, उनको हमने मदद की थी। और यहाँ पर यह ऑपरेशन लॉन्च किया था मिशन सागर जो है फॉरेन मिनिस्ट्री ने। ओके, देख सकते हैं ऐसे मालदीव से आपका, ठीक है, मॉरिशस है, मडागास्कर है, कॉमरोज है, सिचिल्स है, इन सब कंट्रीज को याद रखिएगा हमने मदद की थी कोविड नाइनटीन के टाइम पर। ओके, तो ये मिशन सागर जो है फॉरेन मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया था। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन नमस्ते, ये भी इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया था। जैसे इस तरह इंडियन गवर्नमेंट इतना वर्क करी थी कोविड के टाइम पर, तो इंडियन आर्मी ने कहा कि हम भी आपकी मदद करना चाहते हैं ऑपरेशन नमस्ते से। नमस्ते आप देखते हैं जैसे लोग करते हैं बिना टच किए ऑपरेशन नमस्ते किया जाता है, तो इसलिए इसका एक सिग्निफिकेंस था ऑपरेशन नमस्ते का, जहां पर कोविड के टाइम पर याद रखिएगा ऑपरेशन नमस्ते में हमारी इंडियन आर्मी ने हेल्प की थी गवर्नमेंट की टू फाइंड द पेंडेमिक। मतलब उन्होंने अपने जो जगह थी जहां पर आप रख सकते थे लोगों को कोविड नाइनटीन के टाइम पर, वो सब जगह दी। मतलब जो जो मदद कर सकती इंडियन आर्मी ने वो सारी मदद की थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। उसके लिए ऑपरेशन नमस्ते जो है वो लॉन्च किया गया था। ओके, तो आपने देखा मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट ऑपरेशन या मिशन थे उन सबको एक लेक्चर में कवर कर दिया है, ठीक है। और ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दो तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ओके, अब आप कह रहे होंगे सर आपने जो लेक्चर कराया, आपकी कोई Current Affairs की बुकलेट होती है जिसको हम लोग बाय कर सकते हैं और एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं? बिल्कुल, जिस तरह भी आप देखा होगा टू द पॉइंट मैंने ऑपरेशंस मिशंस कराए, ऐसे ही मेरी एट मंथ की Current Affairs है जनवरी टू अगस्त, ये भी है टू द पॉइंट। आप देखिए books authors, important days, themes, awards, ऐसे करके पूरे पॉइंट फ्रेम में हर चीजें मैं यहाँ पर मेंशन करता हूँ, ठीक है। और ये आपको बुकलेट चाहिए तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, इस पर आप मैसेज करेंगे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी इस बुकलेट की। आप चाहें तो डायरेक्टली एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस। आप कहेंगे सर इसका सैंपल दिखाइए, तो ये लीजिए मैंने आपको सैंपल भी दिखा दिया, दो तीन पेज के सैंपल दिखाए हुए, पिक्टोरियल इमेजेस भी रहती है जिससे आपको ईजी हो चीजों को याद करना, और पॉइंट फ्रेम में सारी चीजें रहती हैं। तो लेट मत करो, जो भी सीरियस स्टूडेंट्स हैं एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो, आपके एग्जाम चल रहे हैं, तो तुरंत व्हाट्सएप करो। इस बुकलेट को पढ़ने के बाद आपका एग्जाम ईजिली क्रैक हो जाएगा, सब कुछ यहाँ पर मेंशन है। ओके, याद रखिएगा आप एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको एक और बुकलेट देना चाहता हूं, नाइन मंथ Current Affairs जनवरी से सितंबर आपको एमसीक्यू बुकलेट दूंगा, 1500 प्लस एमसीक्यूज। अब आप देख रहे होंगे, मतलब आपको मैं बुकलेट पढ़ने वाली भी दूंगा और ये एमसीक्यू की भी प्रैक्टिस होगी आपकी, देख सकते हैं इसमें क्वेश्चंस होंगे, उसके एक्सप्लेनेशन होगा। तो आप पहले उस बुकलेट को पढ़िए, फिर आप यहाँ पर आकर एमसीक्यू प्रैक्टिस करिए और एग्जाम को ईजिली क्रैक कर सकते हैं। ठीक, करना क्या है मैं फिर से बता दूं, व्हाट्सएप पे मैसेज करो, आपको इसकी डिटेल्स मिल जाएंगी और एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हो। अब आप सोचोगे सर मेरा अक्टूबर मंथ में, नवंबर मंथ की, इन सब की Current Affairs का क्या होगा, तो ये सब भी मिलेगी। कैसे?
देखिए एक्चुअली आप इसको अगर सॉफ्ट कॉपी में बाय करते हैं, आप इसको हार्ड कॉपी में भी कर सकते हैं, बट सॉफ्ट कॉपी बाय करते हैं तो क्या होगा, मैं ये दोनों बुकलेट आपको दे दूंगा, इसका पीडीएफ मिल जाएगा, आप जाकर इजीली डाउनलोड करके प्रिंट आउट करा सकते हैं। और क्या मिलेगा, जैसे अभी आपने मेरा टॉपिक वाइज लेक्चर देखा, ये वाला सीरीज का लेक्चर देखा ऑपरेशंस मिशंस का, इसकी पीडीएफ मिलेगी आपको। मैं बहुत सारे टॉपिक वाइज कराता रहता हूँ, अभी आपने देखा अपॉइंटमेंट्स का लेक्चर कराया था, उन सब की पीडीएफ मिलेगी। मेरी डेली Current Affairs आती है, वो उसकी पीडीएफ मिलेगी। आप देखते हैं मेरा अभी वीकली Current Affairs आया था संडे को, जो हर वीक आता है, उसकी भी Current Affairs मिलेगी। आज मेरा स्टैटिक जीके की एमसीक्यू सीरीज भी आएगी, मैं आपको बता दूं, रेडी रहिएगा इवनिंग में, उसकी भी पीडीएफ मिलेगी। तो ए टू जेड मतलब सारी चीजें मिलेंगी यार, एग्जाम करने, एग्जाम की चिंता करने की कोई बात ही नहीं है, है ना, आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। और ये एक बार एक ही पेमेंट से लाइफ टाइम के लिए, जब तक सिलेक्शन नहीं होता ना तब तक मैं आपको चीजें प्रोवाइड करता रहूंगा। तो करना क्या है, तुरंत व्हाट्सएप करो, अभी ऑफर चल रहा है, थोड़ा बहुत अपने पे स्पेंड करो लाइफ में और एग्जाम को क्रैक करो। ओके, याद रखिएगा, आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे देवाशीष क्लासेस, तो मैं आपको एक बात बता दूं, वहां पर मेरे नोट्स का एक कॉलम बना हुआ है, हैंड रिटन नोट्स, ठीक है। एक बार जाके उनके सैंपल चेक कर लेना, जैसे पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, इन सबके नोट्स का सैंपल दिया हुआ है, ठीक है। आप चाहो तो हार्ड कॉपी में इसको घर तक मंगवा सकते हो और चाहो तो सॉफ्ट कॉपी में भी इसको बाय कर सकते हो। ओके, तो तुरंत लेट मत करो, एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड करो, ये सारे सैंपल तो चेक कर ही सकते हो आप, लो नहीं लो बात की बात है, बट सैंपल को जरूर चेक करना। और एप्लीकेशन में आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स की मैं आपको बता दूं क्लासेस भी मिलेंगी, ये ध्यान रखना। जो इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स होते हैं ना, जैसे पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इन सब की भी क्लासेस आपको मिल जाएंगी, ठीक है। और कोई डाउट क्वेरी है तो ये मेरा कॉलिंग नंबर भी दिया हुआ है, और कोई व्हाट्सएप करना हो तो व्हाट्सएप नंबर है, और ये मेरा एप्लीकेशन का नाम है। ओके, यूपीएससी की प्रिपरेशन करो तो यूपीएससी की प्रॉपर प्री मेंस की क्लासेस मिलेंगी। आपको पता होगा आजकल हर स्टेट पीसीएस जो है वो यूपीएससी का पैटर्न फॉलो कर रहा है, तो यूपीएससी की प्रिपरेशन करोगे तो स्टेट पीसीएस तो ऐसे ही निकल जाएगा आपका। तो आप चाहो तो ये वाला कोर्स ले सकते हो, लाइफ टाइम एक्सेस के साथ मिल जाएगा ये कोर्स, इसमें सब कुछ ए टू जेड आपको अवेलेबल होगा। ये कैसे अवेलेबल होगा, एप्लीकेशन डाउनलोड आपको करना पड़ेगा। ओके, याद रखिएगा एप्लीकेशन में आपको एक General Studies का कोर्स भी मैंने आपके लिए बना रखा है, ठीक है। ये कोर्स में आपको सारी क्लासेस जैसे पॉलिटी, ज्योग्राफी, इन सब की क्लासेस चाहिए ना, तो ये सारी क्लासेस आपको एप्लीकेशन में मेरे मिल जाएंगी। तो एक बार ऐप डाउनलोड करो, ये सारी चीजें मिलेंगी। और आपको सिर्फ Current Affairs पे ही फोकस करना उसकी दिक्कत है तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर व्हाट्सएप करो, वन टाइम पेमेंट करो, फ्री हो जाओ सारी चीजों के लिए। इवन आप अगर आप पेड स्टूडेंट होते हो तो आप मुझे रिकमेंड भी कर सकते हो कि सर मेरा एग्जाम आ रहा है, मैं चाहता हूं आप इस पर लेक्चर बनाओ, तो वो लेक्चर भी हम आपके लिए बना देंगे। तो बहुत सारे एडवांटेज मिलेंगे पेड स्टूडेंट होने पर, याद रखिएगा। और एप्लीकेशन से भी आप बाय कर सकते हो। कोई डाउट क्वेरी है, कमेंट बॉक्स ओपन है, आप कमेंट कर सकते हैं। ये लेक्चर बनाने में मुझे बहुत मेहनत लगी, आप देख सकते हैं मैंने कहां कहां से डाटा कलेक्ट किया हुआ, क्योंकि इजीली कहीं ये एक जगह पे नहीं मिलेगा। आप अगर यूट्यूब पे भी सर्च करेंगे ना ये वीडियोस, तो लोगों ने बनाए हुए हैं, बट लोगों ने करीबन पांच या दस मिशंस बताए हुए हैं, that's it. मैंने आपको देखिए, मैंने सारे मिशंस कवर किए जो एग्जाम में आ सकते हैं, क्योंकि हम देखते हैं कहीं कहीं Current Affairs बहुत पुरानी भी आ जाती है, ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन की भी पूछ लेते हैं जो इंपॉर्टेंट रहा होगा, तो मैंने इसलिए मिशंस पुराने भी कवर किए हुए हैं। ओके, ये लेक्चर फुल फ्लेज कंप्लीटेड है।
अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है, आप चाहते हैं कि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक तो करके जाओ, आप यहाँ तक आ गए हो तो। और आप लोग मेरे वीडियो को शेयर करते रहिए। आप लोग जिस तरह शेयर कर रहे हैं, हम लोग बहुत जल्दी वन मिलियन की ओर पहुंच जाएंगे, हमारी फैमिली वन मिलियन होगी। आप सबकी मदद की वजह से मैं यहाँ पर जल्दी पहुंच सकता हूँ। तो करना क्या है, जिस भी स्टेट से आप लोग लेक्चर को देख रहे हो इसको कर दो शेयर अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे, टेलीग्राम ग्रुप पे, इसमें ज्यादा से ज्यादा लोग इस लेक्चर को देख सके। ओके, कोई डाउट क्वेरी है, मेरा कॉलिंग नंबर आपको पता है, ये ऊपर मेंशन कर रखा है मैंने, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर कॉलिंग नंबर भी दिया हुआ है और नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है। ओके, अब यहाँ पर मैं चलता हूं। आप सबके सपोर्ट के लिए थैंक यू, और ऐसे ही आप लोग सपोर्ट करते रहिए और मैं ऐसे ही लेक्चर्स आपके लिए बनाता रहूंगा। ओके, तो अब यहां पर हम चलते हैं। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ। और मैं आपको जाते जाते बोलूंगा, आज स्टैटिक जीके का भी लेक्चर आएगा, तो उसके लिए भी आप लोग इवनिंग में रेडी रहिएगा सेवन पी एम पे। ओके, थैंक यू.